नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel JK student point updates में। आज की वीडियो में बात करेंगे ब्रेकिंग अपडेट्स के बारे में। आपको बता दें कि अगर आप जम्मू कश्मीर के स्टूडेंट हैं, करंट अपडेट अपने स्कूल कॉलेज से जुड़ी जानकारी पाना चाहते हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज की वीडियो में बात करेंगे एजुकेशन मिनिस्ट्री की तरफ से एक अपडेट्स आई है, जिसमें आपको बता दें कि सभी एग्ज़ाम पोस्टपोन कर दिए गए हैं। ये एग्ज़ाम कौन कौन से पोस्टपोन किए हैं? CBSE class twelfth board exam situation to be review on the June first to decide fresh dates. यानी कि आपको बता दें कि सीबीएसई बोर्ड ने अपने एक टेंथ क्लास के जितने भी एग्ज़ाम होने वाले थे उन्हें कैंसिल कर दिया गया है। आपको बता दें कि सेकंड वेव की वजह से जो कोविड नाइन्टीन की सेकंड वेव आई है उसकी वजह से सीबीएसई बोर्ड ने अपने टेंथ के एग्ज़ाम कैंसिल कर दिए हैं और ट्वेल्थ के जो एग्ज़ाम हैं उन्हें पोस्टपोन कर दिया गया है। उनकी डेट शीट्स दोबारा निकाली जाएगी, वो भी सिचुएशन को देखकर आफ्टर जून के बाद में। इसलिए आपको बता दें कि जहां पर सेकंड वेव निकल चुकी है कोविड नाइन्टीन की, उसके चलते जम्मू यूनिवर्सिटी, देखो हमारे चैनल में मैक्सिमम जम्मू यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं। इस वीडियो में जम्मू यूनिवर्सिटी अभी क्या करती है, क्योंकि जम्मू यूनिवर्सिटी को अभी रेगुलर के फर्स्ट सेम, थर्ड सेम और फिफ्थ सेम और तमाम काफ़ी सारे कोर्सेज हैं जिनके एग्ज़ाम कंडक्ट कराने हैं। सेकेंड वेव काफ़ी हाई पावर में है। अभी देखते हैं जम्मू डिवीज़न, जम्मू यूनिवर्सिटी का डिसीज़न क्या रहता है, बट जेके बोस अपने एग्ज़ाम कंडक्ट करा रहा है। दोस्तों आपको बता दें कि जम्मू यूनिवर्सिटी फ़िलहाल अभी पंद्रह तक रहेगी बंद, क्योंकि उसमें काफ़ी सारे केसेस देखने को मिले। उसके बाद ही आपको बता दें कि जम्मू यूनिवर्सिटी पंद्रह के बाद ही कोई डिसीज़न लेगी आपकी डेट शीट्स का। अभी तक ना ही कोई सिलेबस रिलैक्सेशन को नोटिफिकेशन है, ना ही आप लोगों की डेट शीट्स का कोई अपडेट्स है। आपको बता दें कि आफ्टर पंद्रह पंद्रह को यूनिवर्सिटी खुलेगी, उसके बाद आप कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन की सेक्शन डिसाइड करेगी आप लोगों के एग्ज़ाम कौन सी डेट को कंडक्ट कराए जा सकते हैं। आपको बता दें कि मैक्सिमम चांस है आपकी डेट शीट आने के बीस अप्रैल के बाद। देखते हैं अभी क्या डिसीजन रहता है। अगर कोई और नोटिफिकेशन आपके स्कूल कॉलेज या एजुकेशन से जुड़ा आता है तो आप लोगों को हमारे चैनल पर देखने को मिलेगा। एक बिग अपडेट्स है ये, जो कि एजुकेशन मिनिस्ट्री की तरफ से अपडेट्स आई है। Education minister doctor Ramesh Pokhriyal की तरफ से ये ट्वीट आया है, उसी के तहत आप लोगों को बता रहे हैं ऑफिशियल जानकारी।